Hey guys welcome to Edulux मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत बड़ी डिपार्टमेंट से। रेलवे से वैकेंसीज आउट की गई है। मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे की तरफ से तीन जोन से वैकेंसीज निकाली गई है। अलग अलग तीनों जोन की नोटिफिकेशंस में बताने वाला हूँ। आईटीआई वालों के लिए बहुत अच्छी खासी वैकेंसी है। टोटल उन्नीस सौ पैंसठ पोस्ट पर वैकेंसीज है, यानी कि 1900 से भी ज़्यादा पोस्ट पर भर्ती है। ऑल इंडिया के male and female candidate apply कर सकते हैं। That is great opportunity. Fresher apply कर सकते हैं, विदाउट ये अप्रेंटिसशिप फ्रेशर वालों के लिए ही होती है। यहाँ पर टेंथ पास भी कुछ एलिजिबल हैं और आईटीआई के पास तो जो कैंडिडेट हैं वो तो अप्लाई कर सकते हैं। अब इसमें से कौन कौन से ट्रेड एलिजिबल है मैं बताऊँगा। देखिए, इसमें करने से क्या होगा कि ट्वेंटी परसेंट का जो रिजर्वेशन मिलता है और ग्रुप सी की जो आने वाली वैकेंसीज है वो आपको डायरेक्टली मिलेगी जॉब्स के लिए। सो, यही बहुत अच्छी खासी अपडेट मिल जाती है कि रेलवे में आने वाली जो अपकमिंग बहुत बड़ी बड़ी भर्ती आने वाली है, क्योंकि अपडेट आ रही है और इलेक्शंस भी आ रही है, तो सब कुछ आपको वैकेंसी देखने को मिलेगी अक्टूबर से नवंबर में। तो उसमें आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स मिलेगा अगर आप रेलवे से अप्रेंटिसशिप करते हैं तो। चलिए अब स्टार्ट करते हैं, डिटेल नोटिफिकेशन वाइज बताएंगे। इससे पहले आगे बढ़े, हम सभी कैंडिडेट से रिक्वेस्ट होगी अगर आप अभी तक एडुलक्स चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए सो प्लीज़ डू सब्सक्राइब. जल्दी से एडुलक्स को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करें और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा यार कि आपकी आईटीआई में से कौन से ट्रेड से पास आउट हैं। देखते हैं मैक्सिमम कितने ट्रेड से पास आउट हैं जो रेलवे से अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं। फटाक से जाकर कमेंट बताओ और अपनी ड्रीम जॉब ज़रूर बताना किस डिपार्टमेंट में आप करना चाहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिएगा इस यहाँ पर तीन डिवीज़न से वैकेंसीज निकाली गई है, तीनों डिवीज़न को मैं कवर करने वाला हूँ। सो सबसे पहले डिवीज़न की मैं बात करूँ तो एक है आपका जो जोन रहने वाला है एस यानी कि साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे की तरफ से वैकेंसीज आउट की गई है। इसका हेडक्वार्टर रायपुर डिवीज़न है। ये बहुत अच्छा खासा डिवीज़न है। जब वैकेंसीज निकलती थी पहले तो हज़ारों की संख्या में लोग इसमें अप्लाई करते थे यार। तेईस मई 2023 ये नोटिफिकेशंस की डेट बता रही है। अब यहाँ पर मैं बात करूँ कौन कौन सी ट्रेड के लिए रिक्रूटमेंट है। जब भी अप्रेंटिसशिप करो 1961 ज़रूर देख लेना, वैसे भी रेलवे में 1961 ही होता है और 92 का रोल फॉलो करती है। नेक्स्ट यहाँ पर देख सकते हैं डीआरएम ऑफिस रायपुर डिवीजन। अलग अलग ट्रेड देखना चाहो तो वेल्डर की vacancy, turner, fitter, electrician, stenographer English Hindi दोनों के लिए है। उसके बाद यहाँ पर ऑपरेटर की वैकेंसी असिस्टेंट में प्रोग्रामिंग असिस्टेंट नहीं आपको मिल जाएगी। देख सकते हैं health and sanitary inspector, machinist, diesel mechanic. उसके बाद आर एन ए सी के लिए रिक्रूटमेंट है। देन आपको मिल जाएगी यहाँ पे mechanic, auto electrician, electronics. Next आपको इसमें टोटल देखना चाहे तो दो सौ छिहत्तर पोस्ट निकाली गई है डीआरएम ऑफिस से। उसके बाद मिल जाएगी वैगन रिपेयर शॉप में, इसमें टोटल एक पोस्ट पर वैकेंसी से। तो यही टोटल अगर मैं मान के चलूँ, सॉरी ये एक दो सौ छिहत्तर नहीं, छः सौ छियानवे पोस्ट पर वैकेंसीज है, क्योंकि ये टोटल वैकेंसीज यहाँ है। और सबसे ज़्यादा जो वैकेंसी रिलीज़ की गई है वो निकाली गई है फिटर में, उसके बाद इलेक्ट्रिशियन में। तो यही जो ट्रेड होता है जो लीड करता है आईटीआई में, सबसे ज़्यादा जो ट्रेड का डिमांड है इलेक्ट्रिशियन फिटर का ही होता है आईटीआई में। उसके बाद यहाँ पर एक वेल्डर और फिटर की इसमें वैकेंसी ज़्यादा है इस वैगन और रिपेयर शॉप में, तो इसमें तीन सौ सैंतीस पोस्ट है। तो अप्रॉक्सीमेटली मान के चलो यहाँ पे तो बहुत वैकेंसी है, लगभग हज़ार पोस्ट पर रिक्रूटमेंट, हज़ार से भी ज़्यादा वैकेंसीज आउट की गई है आ, ये एस एस सी आर में। तो जो भी कैंडिडेट हैं आप अप्लाई कर सकते हैं, मैंने ट्रेड बता दिया है। और ITI पास आउट होना चाहिए, जो यहाँ पर चलेगा फिफ्टी परसेंट मार्क्स टेंथ में होना ज़रूरी है, एलिजिबल होंगे। मेरिट बेस पे सिलेक्शन होता है, आपको सब कुछ तो पता है, इसमें ज़्यादा बताने की ज़रूरत कैंडिडेट को होती नहीं है। अप्रेंटिसशिप में रजिस्ट्रेशनशिप होना चाहिए। सबसे पहले इसमें बदलाव कुछ किया गया है तो अप्रेंटिसशिप पोर्टल पे जाकर हमेशा विजिट करते रहें गाइस। बाईस जून 2023 तक इसकी लास्ट डेट है, याद रखना। ये एप्लीकेशन जो है रिसिप्ट के माध्यम से है, देख सकते हैं of application, last date for receipt of application तो 22 जून तक रखी गई है। जो भी कैंडिडेट हैं अप्लाई करो जाके। ओके, कुछ डाउट होता है कमेंट करके ज़रूर बताना। अब चलिए चलते हैं नेक्स्ट नोटिफिकेशंस की ओर। कैसे नेक्स्ट नोटिफिकेशन से ये निकाली गई आईसीएफ की तरफ से इंटीग्रल कोच फैक्ट्री चेन्नई। यहाँ पर टेंथ पास भी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, मैं बताऊंगा। Engagement of apprenticeship under apprentice act 1961 ये भी फॉलो करती है। और इसकी जो लास्ट डेट है अप्लाई करने की 30 जून तक है अप्लाई करने की लास्ट डेट, तो बहुत टाइम आपको मिला है। ट्रेड में बात करूँ, इसमें ट्रेड है carpenter, electrician, fitter, machinist, painter, welder, radiology में निकाली गई एक एम एल टीज़ में, एक आपका एम एल टी में पैथोलॉजी की एंड पासा की वैकेंसीज है। पासा की मात्र 10 पोस्ट पर वैकेंसीज है, ज़्यादा नहीं है। सबसे ज़्यादा वैकेंसी यहाँ पर निकाली गई है वो है फिटर की, देन आपका यहाँ पर इलेक्ट्रिशियन की, और नहीं सबसे ज़्यादा पोस्ट है इसमें वेल्डर की, उसके बाद ये सब की पोस्ट है। साढ़े पाँच सौ तीस पोस्ट पर इसमें वैकेंसीज है और बहुत अच्छी खासी पोस्ट है ये, आप अप्लाई कर सकते हैं इंटीग्रल कोच फैक्ट्री की। और यहाँ पर भी जो भी एलिजिबल हैं, खास करके ITI पास आउट होनी चाहिए और टेंथ में फिफ्टी परसेंट होना बेहद ही ज़रूरी है। इसमें देख सकते हैं कुछ हाईली क्वालिफाइड डिग्री होते हैं जैसे इंजीनियरिंग डिप्लोमा, वो सारे कैंडिडेट इसमें एलिजिबल नहीं होते हैं रेलवे अप्रेंटिसशिप में। सो, जो भी एलिजिबल हैं आप अप्लाई कर सकते हैं। नियरेस्ट एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में रजिस्ट्रेशन करवा लेना, आप फॉर्म फिल करना चाहते हैं। एज पंद्रह से चौबीस साल रखी गई है, एज रिलैक्सेशन इसमें प्रॉपर मिलेगी आप सभी कैंडिडेट के लिए। और यहाँ पर ट्रेड वाइज डिफाइन की गई है कौन कौन सी ट्रेड होगी। स्टाइपेंड की मैं बात करूँ, जितने भी ITI पास आउट होंगे वो सात हज़ार मिलेगी, और जो टेंथ पास हैं उसको छः हज़ार मिलेगी, जो ट्वेल्थ पास हैं उसको यहाँ पर सात हज़ार मिलेगी। ओके गाइज, अप्लाई कैसे करना है इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट करके ऑनलाइन अप्लाई करना है। मैंने बता दिया है तीस जून तक इसकी लास्ट डेट रखी गई है। मेरिट बेस पे सिलेक्शन होगा, कोई भी एग्जाम्स नहीं होगी। अब जो भी कैंडिडेट हैं जाओ जाकर विजिट करो, सबकी लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। तो गाइज ये एक और नेक्स्ट नोटिफिकेशन है साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे, मैंने पहले रायपुर की बताई, ये नागपुर की वैकेंसीज है। नागपुर में भी अच्छी खासी वैकेंसी है, देख सकते हैं fitter, carpenter, welder, COPA, electrician, stenographer, English Hindi और plumber, painter, wireman, electronic mechanic, diesel mechanic, upholsterer, उसके बाद मैकेनिक, मशीनिस्ट की, टर्नर की और डेंटल लेबोरेटरी टेक्नीशियन में है। उसके बाद hospital waste management technician, health sanitary inspector, gas cutter and cable jointer, इसमें भी वैकेंसी 708 पोस्ट पर रिलीज़ की गई है। ये भी अच्छी खासी है यार, नागपुर मंडल की, देख सकते हैं एस्टैब्लिशमेंट कोड है, इसी के ज़रिए आपको जो है अप्लाई करना होगा। इसकी जो लास्ट डेट है 7 जुलाई 2023 तक रखी गई है। बहुत अच्छा खासा टाइम इसमें मिली है। और भी कुछ वैकेंसी है जो कि ये मोती बाग नागपुर में ये वर्कशॉप्स है, वहाँ पर वैकेंसीज है, इस्टेब्लिशमेंट के ज़रिए अप्लाई करना होगा। इसमें टोटल चौंसठ पोस्ट पर वैकेंसीज है। तो यार देख लें, अब जो भी कैंडिडेट एलिजिबल अप्लाई करें, 15 साल से लेकर 24 साल एलिजिबल होता है इसमें, बट सब में एज रिलैक्सेशन मिलती है अगर आप एलिजिबल हैं तो। फाइनली आप यहाँ पर देख सकते हैं ITI पास आउट होनी चाहिए और 50% मार्क्स टेंथ में होनी चाहिए, मेरिट बेस पे सिलेक्शन होगा आपकी। बाकी बात इसमें यहाँ पर सब कुछ डिस्कस की गई है, तीनों का नोटिफिकेशन लिंक डिस्क्रिप्शन मौजूद है। जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड हैं आप अप्लाई कर सकते हैं, कुछ डाउट है तो वो भी आप कमेंट कर सकते हैं। ओके गाइस, तीन नोटिफिकेशन में बता, मैंने बताया है, south east central railway Nagpur, एक आपका रायपुर। तीसरी वैकेंसी है आईसीएफ से, यानी कि इंटीग्रल कोच फैक्ट्री चेन्नई से निकाली गई है, वहां पर अभी आप देख सकते हैं सब मिला के अप्रॉक्सीमेटली 2000 से भी ज़्यादा पोस्ट हो जाती है अगर आप बढ़िया से देखने जाओ यार तो। ओके गाइस, तो आराम से अप्लाई करो, कुछ डाउट है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। होपफुली वीडियो इस पर लगी हो, please like share and subscribe करके ज़रूर जाइएगा, और डाउट होता है आराम से कमेंट करें, सबकी हेल्प की जाएगी। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।